सात है, इनमें से 2580 लोगों की रिकवरी हो चुकी है, तो वहीं 1274 केस एक्टिव है और राज्य में कोरोना से 17 लोगों की मौत हो चुकी है। तो वहीं कोरोना की बात करें तो एक कयास लगाए जा रहे हैं कि राज्य में कोरोना भी और स्पीड पकड़ेगा, क्योंकि प्रदेश में सेब का सीजन शुरू हो चुका है। ऐसे में जब बाहरी राज्यों से कामगार आ रहे हैं तो कोरोना संक्रमण बढ़ने का खतरा जायज है। हैरान कर देने की बात तो यह है कि प्रदेश में अभी तक कोरोना संक्रमण के जो मामले आए हैं उनमें 90% बाहरी राज्यों से आने वाले लोग हैं। आपको बता दें कि HIMACHAL में सेब सीजन अक्टूबर महीने तक चलता है। ऐसे में बाहरी राज्यों से कामगारों का आना जारी रहेगा। इससे प्रदेश में कोरोना संक्रमण के मामलों में और बढ़ोतरी हो सकती है, इसलिए आपके हाथों में आपकी ही सुरक्षा है। तो बढ़ते कोरोना वायरस को लेकर CM जयराम ठाकुर मीडिया से मुखातिब हुए। इस दौरान उन्होंने क्या कुछ कहा, सुनिएगा।
भारत भी वैक्सीन के निर्माण में बहुत करीब पहुंच गया, ऐसा आज प्रधानमंत्री जी ने कहा है। और हम उम्मीद करते हैं कि बहुत जल्दी जो वैक्सीन निकल करके आएगी और HIMACHAL और पूरे देश भर में जो कोरोना वायरस इस प्रकार से ये, ये, ये वायरस का जो असर है इसको रोकने की स्थिति HIMACHAL में नहीं पूरे देश के सभी राज्यों में इन दिनों में बहुत बड़ी संख्या में आ रहा है और नंबर HIMACHAL प्रदेश में भी बढ़ा है। और पिछले कुछ अरसे से 20-25 दिन से ये नंबर लगातार बढ़ता जा रहा है और उसकी वजह है कि संक्रमण पूरे देश भर में जो फैला है उसका इम्पैक्ट यहाँ पर भी आ रहा है। ऐसी परिस्थिति में जो HIMACHAL प्रदेश में हमने जो निर्णय लिए हैं उसमें अभी तक भी हमने कोई अभी तक ढील नहीं दी और इसीलिए HIMACHAL अभी तक भी बाकी राज्यों की तुलना में बेहतर है।
तो आजाद भारत के इतिहास में सेना के जवानों ने दुश्मनों के साथ बहुत से युद्ध लड़े और हर युद्ध में प्रदेश के जवानों ने।